Hello students, welcome back to Parangat computer education. कल हमने वीडियो यहाँ समाप्त करी थी लेयर पर। आज हम लेयर में आगे के ऑप्शन बताएंगे, लेयर प्रॉपर्टीज़ और लेयर स्टाइल के बारे में। सबसे पहले हम बात करते हैं लेयर की। अभी हम यहाँ पर देखेंगे दो लेयर्स हैं यहाँ पर हमारे पास, एक ये वाली और एक अगर हम देखें राइट क्लिक करके तो लेयर वन है हमारे पास, जिसको हम हिला डुला सकते हैं। इसके अंदर दो लेयर, यहाँ पर हम लेयर पर क्लिक करते हैं, देखिए किनारे पर, इससे किसी भी लेयर पर हम जा सकते हैं और उसे हिला सकते हैं। हम क्या कर रहे हैं, इस ऊपर वाली लेयर पे को हाइड कर देते हैं। देखिए हाइड हो गई। ये दो लेयर ऑलरेडी हाइड्स थी, इसमें से एक लेयर को हम खोल ले रहे हैं। अब हमारे पास एक ये वाली लेयर ऑन है और एक ये वाली लेयर ऑन है। हम इस दोनों में से वो लेयर जो हमने हाइड कर दी हैं उन्हें हम डिलीट करना चाहते हैं, हाइड लेयर्स को डिलीट करना चाहते हैं। तो इसमें डायरेक्ट एक ऑप्शन होता है लेयर में, डिलीट हिडन लेयर्स। <clears throat> ऐसी लेयर्स जो हमने हिडन कर रखी हैं वो डिलीट हो जाएं। क्लिक करेंगे, ओके करेंगे, ये देखिए डिलीट हो गई। तो हम इसे डिलीट कर सकते हैं। अब देखिए ये जो लेयर हमने निकाली हुई है इसके ऊपर कुछ हम सेटिंग्स करते हैं, देखते हैं जरा वो सेटिंग कैसे होती है। लेयर में, लेयर में गए और लेयर प्रॉपर्टीज़ में गए, ओके किया, यहाँ कलर दिए हुए हैं, जैसे मैंने पहले बताया था हम ग्रीन कलर ले रहे हैं या फिर आप ऑरेंज कलर ले लीजिए और ओके कर दीजिए। बस क्या है, लेयर का कलर बदल सकते हैं। बहुत इजी ऑप्शन है, पहले भी हम बता चुके हैं कल। इसके बाद जो ऑप्शन है वो लेयर स्टाइल का है। इस लेयर के अंदर हम तरह तरह की स्टाइल देना चाहते हैं तो हम ये ऑप्शन खोल लेंगे, ब्लेंडिंग ऑप्शन खोल लेंगे। ये इतने सारे ऑप्शंस इकट्ठे हमारे खुल के आ जाएंगे। आप देखिए इसमें सबसे पहला ऑप्शन जो है यहाँ ड्रॉप शेडो दिया है, इस पर मैं क्लिक कर रहा हूँ। ऐसे क्लिक नहीं करना है कि खाली हमने चेक बॉक्स पे क्लिक कर दिया तो वो चीज़ें ऑन तो हो जाएंगी, लेकिन उसे हम बड़ा छोटा या ज़्यादा कम नहीं कर पाएंगे। तो यदि जब हमें सेलेक्ट करना है तो इस प्रकार से सेलेक्ट करना है कि ये पूरा ब्लू हो जाए। जब ये पूरा ब्लू हो जाएगा तो आप देखिए इसके सारे ऑप्शन खुल जाएंगे। देखिए अभी देखो अलग ऑप्शन आ रहे हैं, इस पर क्लिक करते ही ऑप्शन भी चेंज हो गए। तो ब्लेंडिंग ऑप्शन में हम डिफ़ॉल्ट में देखेंगे तो देखिए इसे फ़ोटो को हम हल्का कर सकते हैं, डार्क कर सकते हैं। देखिए इस ऑप्शन से भी यही हो रहा है। चैनल में कलर कौन सा हटाना चाहते हैं, रेड, ग्रीन, ब्लू, जो चाहेंगे इस चित्र में से वो कलर हट जाएगा।
तो बहुत सारे यहाँ ऑप्शन आपको दिए हुए हैं। ये देखिए कलर्स भी लगा रहे हैं, कर रहे हैं, तो बहुत सारे एक ऑप्शंस यहाँ पर दिए हुए हैं। इनको हम नहीं छेड़ते हैं, सीधे आते हैं ड्रॉप शेडो पे। ड्रॉप शेडो पे आएंगे तो इसकी शेडो आ रही है। शेडो आप जानते होंगे परछाई कौन सी कलर की, वैसे तो ब्लैक ही होती है, लेकिन आप चाहें तो यहाँ पर उस परछाई को बदल भी सकते हैं। मान लीजिए येलो चाहते हैं या ब्लू कलर की चाहते हैं तो उस कलर की आप परछाई दे सकते हैं। देखिए यहाँ से तो ऑपोसिटी कम और ज़्यादा हो रही है, आपको दिखाई नहीं दे रही होगी। मैं परछाई को थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ साइज़। देखिए साइज़ का भी ऑप्शन दिया हुआ है, परछाई का ऑप्शन मैंने बड़ा कर लिया है, स्प्रेड भी कर लिया है। ये तो इस वो मतलब ऑपोसिटी किसकी कम नहीं ज़्यादा कर देते हैं हम। देखिए बिल्कुल डार्क आ रहा है, इतना डार्क कलर परछाई का है। लाइट कर सकते हैं जितना भी चाहें। लाइट करने के अलावा डिस्टेंस क्रिएट कर सकते हैं। देखिए परछाई नीचे को चली गई है। स्प्रेड मतलब होता है धुंधला कर सकते हैं इसे, जिसे हम ब्लर भी कह सकते हैं। अब देखिए पास तक आ गया, ये दूर तक जा रहा है, मतलब ज़्यादा चौड़ा उसका सरफेस बन रहा है, और साइज बढ़ा सकते हैं। तो सारे काम कर सकते हैं। ये नॉइज़ है, डॉट डॉट डॉटेड में आ जाएगी परछाई सारी। देखिए सारी परछाई पूरे डॉटेड में आ गई है। तो अब ये भी काम कर सकते हैं। चलिए इसको हटाते हैं, इसको बंद करते हैं और सेकंड लेते हैं इनर शेडो। इनर शेडो क्या होती है, इसमें भी कलर चेंज कर सकते हैं। यहाँ भी कुछ ऑप्शन दिए हुए हैं, डार्कन कलर चाहिए, बिल्कुल लाइट चाहिए, तो वो कलर्स आप अपने आप सेट कर सकते हैं यहाँ से। ऑपेसिटी डार्क ले रहा हूँ मैं, जिससे हमें दिखाई दे प्रॉपर। डिस्टेंस देखिए अंदर कोई जा रही है तो डिस्टेंस क्रिएट कर रहे हैं। ये देखिए बिल्कुल, अब देखिए इसके जो कोने हैं ये बिल्कुल शार्प हो गए हैं, और जब मैं इसे ऐसे करूँगा तो ये पतले हो जाएंगे, लाइट हो जाते हैं, जैसे कि हमने ऐसे फैदर दे दिया हो। साइज़ करेंगे तो इसका साइज़ बढ़ा सकते हैं। अब देखिए चारों तरफ से ये देखो इतना इतना ये डार्क था, फिर ये लाइट होता चला गया है। देखिए अगर मैं इसे चौरस को हटा दूँ तो देखो शार्प देखिए इतना है ये, लेकिन मैं इसे क्योंकि लाइट कर दी है इसके कोने, तो वो कोने लाइट होने की वजह से वो इतना मुझे दिखाई दे रहा है। ओके, तो साइज़ अपने हिसाब से हम चेक कर सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट साइज़। अब उसे धुंधले कर रहे हैं इसके कोनों को, तो कुछ इस प्रकार से चोक कर सकते हैं। नॉइज़ करेंगे तो वही डॉटेड में आ जाएगा सारा का सारा। ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है। ये एंगल भी दिया है, देखिए शेडो के इधर की साइड रखनी है आपको, एंगल से दे सकते हैं आप।
ड्रॉप शेडो में भी एंगल दिया हुआ था, हमने किया नहीं था, फिलहाल दोनों को बंद करते हैं। अब लेते हैं आउटर ग्लो। ग्लो का मतलब होता है जैसे कि आपने कोई अच्छे अच्छे लोग देखे होंगे, जैसे <clears throat> कोई महात्मा वगैरह देखा होगा या टीवी सीरियल देखा उनमें ग्लो आता है, तेज आता है, जैसे तेज कहते हैं, तो वो हम ले सकते हैं। साइज बढ़ा लेता हूँ, ये देखिए तेज आ गया। अगर से हम शार्पली सेलेक्टेड करें किसी फ़ोटो को तो कुछ अलग प्रकार से दिखाई देगा। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार करके। ये लेयर ले लेता हूँ मैं और शार्प सेलेक्ट कर लेता हूँ इसे मैं थोड़ा सा। ये मैंने ये टूल लिया है, ये मैग्नेटिक टूल है सिलेक्शन के लिए। इसको मैं कंट्रोल सी कंट्रोल we कर लेता हूँ। अब देखिए इसको तेज़ देता हूँ मैं। हम इसमें जा रहे हैं लेयर में, लेयर स्टाइल में ब्लेंडिंग ऑप्शन या सीधे आउटर ग्लो पे आ जाइए, वही ऑप्शन खुलने वाले हैं। ये देखिए, तो इस प्रकार से आप ग्लो बढ़ा सकते हैं किसी भी चेहरे का। क्योंकि मैंने फ़ोटो को ऐसे भी सेलेक्ट किया तो यहाँ भी ग्लो बढ़ रहा है। स्प्रेड कर सकते हैं, देखिए नॉइज़ कर सकते हैं, डॉटेड में चेंजेस, और ये ऑपेसिटी भी चेंज कर सकते हैं आप इसकी। सही है, मतलब कि चमक कितनी ज़्यादा रखनी है, तो वो सब चीज़ें भी हम यहाँ शेडो पर दे सकते हैं। सब इसी शेडो के ऊपर हो रहा है। अब देखिए आउटर ग्लो के बाद मैं इसी पे बता देता हूँ इनर ग्लो। तो इनर पे क्लिक करेंगे, इनर ग्लो पे क्लिक करेंगे, देखिए नॉइज़, वही सारी चीज़ें लौट लौट के इसके अंदर आ जाती हैं। साइज़ बढ़ाना है, अभी अंदर की ओर जा रहा है ग्लो, जैसे चाहे वैसे आप इस ग्लो को ले सकते हैं। इनर ग्लो को हटा के अब मैं करता हूँ बिवेल, इस पर क्लिक करेंगे तो ये फोटो थोड़ी उभरी हुई आ रही है, ऐसा लग रहा है ऊपर को उभर के आ रही है, निकल के आ रही है। देखिए जो मैंने सेलेक्ट कर रखी है सिर्फ वही हो रही है। ये साइज़ है, साइज़ बढ़ेगा घटेगा तो चेंजेस लग ही रहे हैं। थोड़ा कम कर लेते हैं तो अब ये उभर के आ रही है फ़ोटो हमारे लिए, तो ये भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। यहाँ पे भी हमारे चारों तरफ के डिज़ाइन दिए हुए हैं, आप किधर की साइड लेना चाहते हैं, एंगल अपना। यहाँ पे कुछ और भी डिज़ाइन दिए हुए हैं, आप कैसे डिज़ाइन लेना चाहते हैं फ़ोटो के ऊपर, वो सब आप यहाँ से दे सकते हैं।
तो ये पूरी की पूरी अगर मैं फ़ोटो सेलेक्ट कर लेता, पूरी फ़ोटो ऐसा लगता है फ्रेम से बाहर निकल रही है। बहुत ही अच्छा एक स्टाइल इस फोटो का बन जाता। तो अब ये भी कर सकते हैं। इसके बाद कॉन्टूर है, कॉन्टूर पर जब हम क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर क्या हो रहा है, वही थ्री डी वाला स्टाइल हो रहा है, जो नीचे भी मैंने करके दिखाया वो पूरा स्टाइल यहाँ से भी कर सकते हैं आप। इसके बाद टेक्सचर भी लगा सकते हैं हम इसमें। देखिए टेक्सचर में क्या हो रहा है, इसको हटा देता हूँ, टेक्सचर वाले पे क्लिक कर लेता हूँ, ये देखिए टेक्सचर आ गया। इस टेक्सचर को अगर मैं लगा रहा हूँ, स्केल देखिए छोटा बड़ा कर रहा हूँ, छोटे हो रहे हैं अभी ये, बड़ा करूँगा तो बड़े हो जाएंगे। ये देखिए इसको लाइट कर देते हैं, डेप्थ इसकी अंदर को जा रही है, ये देखिए बड़े हो रहे हैं छोटे हो रहे हैं। अगर मैं इस बड़े वाले उस पर करके दिखाऊं आपको लेयर पर, तो मैंने इस लेयर को सेलेक्ट कर लिया। दोबारा हम लेयर के अंदर गए और लेयर के अंदर जाने के बाद <clears throat> लेयर स्टाइल में हम बिवेल एंड एम्बोज में चले गए हैं, इसमें हम टेक्सचर में चले गए। अब देखिए ये टेक्सचर आ रहा था, छोटा सा था वो सिलेक्शन तो इसलिए समझ में नहीं आ रहा था। ये देखिए डार्क कर लिया मैंने, और ये देखिए बड़े बड़े टेक्सचर भी आ रहे हैं। अगर आप इस वाले टेक्सचर को देना चाहें तो इसको दीजिए, किसी और टेक्सचर को देना चाहते हैं किसी और टेक्सचर को दीजिए। बहुत सारे टेक्सचर इसके अंदर दिए हुए हैं जो फोटो के ऊपर आप लगा सकते हैं लाइट करके। पूरी फोटो का भी एक बैकग्राउंड बना के या लेयर बना के लगा सकते हैं, लाइट करके पूरी फोटो पर भी लगा सकते हैं। तो अलग से इफेक्ट्स जो हैं इसके ऊपर आ जाते हैं, ये कर सकते हैं। स्टेन पे आ जाते हैं, इसको हटा देते हैं बेवेल को, स्टेन पे आएंगे, पूरा पूरा ऐसा ब्लैकिश हो गया है देखिए। और इसको कितना हम लाइट कर रहे हैं, किस साइड से कर रहे हैं, वो हम यहाँ से दे सकते हैं। स्टेन के बाद कलर डेप्थ है, कलर लगा सकते हैं कोई भी। आप कहेंगे कुछ फ़ोटो तो दिख ही नहीं रही, इसे लाइट करिए, अभी फ़ोटो दिखेगी। जो कलर दे देंगे उसी कलर में वो फ़ोटो आपको शो हो जाएगी। लाइट दिया हुआ है, डार्क देंगे तो डार्क हो जाएगा। तो किसी भी फोटो पे आप ऐसा देखिए इफेक्ट दी कितना सुंदर कलर लग रहा है इसका। अगर आप पूरी फोटो को देखें तो ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है मुझे। तो इस प्रकार से कलर भी दे सकते हैं। इन दोनों को बंद कर देता हूँ मैं। अब ग्रेडियंट मैप पर आ गए हैं। ये भी बहुत सारे आपने देखे होंगे, पहले कोरल में भी सीखा था, इसमें भी था। अलग अलग तरीके के कलर हैं और इन्हें लाइट कर देते हैं। तो पूरी फ़ोटो पे एक सतरंगी कलर लग गया है जो हमने दिया था, तो उसमें फ़ोटो दिख रही है। आपने देखा होगा मॉडल्स की फ़ोटो खींचती हैं कभी red light, blue light, yellow light जलाई जाती हैं, वो लाइटें यहाँ पर प्रॉपरली अपने आप ही दिखाई दे रही हैं। दूसरा ले लीजिए, ये देखिए टेढ़ा वाला आ गया। थोड़ा डार्क देता हूँ उसे आपको प्रॉपरली दिखे। मुझे तो दिख रहा है, आपको भी दिख रहा होगा। ये देखिए प्रॉपर कई तरीके के आप दे सकते हैं। अगर आप पूरी फ़ोटो पे देना चाहें तो पूरी फ़ोटो का बैकग्राउंड बना लीजिए, लेयर बना लीजिए और उस पर भी दे सकते हैं आप इसे। मैं पूरी फ़ोटो पे दे के भी दिखा देता हूँ आपको। फ़ोटो को इस पर सेलेक्ट कर लो, ये भी लेयर बनी हुई है ऑलरेडी, तो इस पर भी हो जाएगा। लेयर में जाइए, लेयर स्टाइल पे जाइए, ग्रेडियंट ओवरले पे जाएंगे, ये देखिए पूरा आ रहा है। देखिए पूरी फ़ोटो पर है वो फ़ोटो। एक ये जो गर्दन है ये अलग से लगी हुई है, आपको मालूम है इसकी लेयर बनी हुई है और ये भी लेयर बनी, तो इस पर नहीं आ रहा है इफेक्ट, बाकी पूरी फ़ोटो पर आ रहा है। कौन सी दिशा में चलेगा इफेक्ट वो भी आप लगा सकते हैं। तो फ़ोटो बहुत अच्छी लग रही है। इन लेयरों को आप हटा दें तो भी इस लेयर पे आप इस काम को कर सकते हैं। पैटर्न मेकर है, अगर आप कोई पैटर्न लगाना चाहते हैं पूरी फ़ोटो के ऊपर तो पूरी फ़ोटो पे पैटर्न भी लगा सकते हैं। देखिए इन दोनों फ़ोटो को मैं हिडन कर देता हूँ तो ये दोनों नहीं दिखेंगे आपको। आप देखिए लेयर पे जाएंगे, पैटर्न ओवरले, कोई भी पैटर्न लगाया आपने, लाइट कर दिया, स्टेन कर दिया, बड़ा छोटा कर दिया, तो ऐसे पैटर्न भी लगा सकते हैं। ये भी काफ़ी अच्छे लगते हैं और काफ़ी सारे पैटर्न होते हैं यहाँ पर, और आप चाहें तो इन पैटर्न को बना भी सकते हैं, ये भी मैं आपको बता चुका हूँ पहले। ओके, तो ये भी लगा सकते हैं। एक स्ट्रोक ऑप्शन और होता है। स्ट्रोक क्या होता है, आप जैसे ये लेयर है, इसके चारों तरफ की लाइन को देखिएगा आप, इसे हम मोटी कर सकते हैं। साइज बढ़ाते हैं पहले तो, दिख नहीं रहा है क्योंकि ये बहुत छोटी लाइन थी। मैं दूसरा ले लेता हूँ फोटोग्राफ्स, ये वाला फोटोग्राफ्स मैं ले लेता हूँ। अब देखिए इसके ऊपर लाइन को देखते हैं जरा। स्ट्रोक पे जा रहे हैं हम, ये देखिए साइज इसका बढ़ा रहे हैं हम, वो कलर दिखाई नहीं दे रहा है जिसके लिए हमने इसे किया है। देखिए हमने किस पे क्लिक कर रखा है, क्लिक तो अलग जगह पे हो रहा है, क्लिक हमने इस लेयर पे कर रखा है और काम हम इस लेयर पे कर रहे हैं, तो ऐसे तो नहीं होगा ना। तो जिस लेयर पे हम सेलेक्ट करेंगे उसी लेयर पे वर्क करेगा, क्योंकि हमने किसी और लेयर को सेलेक्ट कर रखा था इसलिए ये इस पर नहीं हो रहा था। तो इस बात का भी आपको भी विशेष ध्यान रखना है कि हम जिस लेयर को सेलेक्ट करेंगे उसी लेयर पे काम करेगा। आप देखते हैं, ये देखिए कितनी मोटी लाइन आ रही है, <clears throat> frame सा बन गया। लाइट और डार्क भी कर सकते हैं, आउटसाइड है इसे इनसाइड भी कर सकते हैं, इसे सेंटर में भी कर सकते हैं, आधी बाहर और आधी अंदर लेयर के। और कलर भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं आप।
देखते हैं येलो कलर में कैसा लगेगा ये, येलो भी दे सकते हैं। तो अब इस प्रकार से ये फ्रेमिंग भी कर सकते हैं। मैं मेन फोटो पे दे रहा था तब भी वो सिलेक्शन दूसरी जगह पर था, इसीलिए आपका काम नहीं हो रहा था। तो ये मेन जगह से अब ये काम हो रहा है हमारा, क्योंकि हमने उस लेयर को सेलेक्ट कर रखा है। इतने सारे आप ऑप्शन यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अगर आप न्यू लेयर फिल लेयर को लेना चाहते हैं तो आप सॉलिड कलर्स ले सकते हैं और कोई भी सॉलिड कलर उस लेयर के ऊपर डाल सकते हैं। देखिए ये कलर आ चुका है कोई सा भी, लेकिन अब कलर लेने का फ़ायदा क्या हुआ, आप इसे लाइट डाल सकते थे, इस कलर को आप लाइट भी डाल सकते थे। कैसे डालेंगे लाइट, देखिए मैं कंट्रोल शिफ्ट जेड कर देता हूँ, दोबारा आ गया कलर। अगर मैं यहाँ से भी लाइट करना चाहूँ तो ये लाइट हो जाएगा। देखिए पूरी फोटो में मैंने ये कलर है उसे लाइट कर दिया है बहुत, और कलर तो आप बदल ही सकते हैं कहीं से भी, तो ये काम भी आप कर सकते हैं। ऐसे हम ग्रेडियंट डाल सकते हैं, जो भी हमने दिखाए थे ग्रेडियंट, तो बहुत सारे कलर्स होते हैं ग्रेडियंट के अंदर। देखिए यहाँ से लाइट इसे कर सकते हैं, लगाने के बाद भी, हम लगाने से पहले भी इसे लाइट कर सकते थे। देखिए कैसे करेंगे, लेयर में गए, न्यू लेयर, वो सॉरी न्यू फिल लेयर, और हमने इसे किया ग्रेडियंट, और ग्रेडियंट करने के बाद यहाँ से इसे नॉर्मल थोड़ा कम कर दीजिए, सैंतीस परसेंट कर दिया है। आप देखिए जो भी आएगा वो लाइट लग के ही आएगा, जिसमें अच्छा लग रहा हो फोटो उसे आप रख लीजिए। तो बहुत सारे इफेक्ट हैं, आप अंदर से भी ले सकते थे या बाहर से भी ले सकते हैं। मैं इसे कैंसिल ही कर देता हूँ, करके तो हमने देख ही लिया। इसके अलावा यहाँ पे तीसरा ऑप्शन है पैटर्न। जैसे अभी हम पैटर्न लगा रहे थे, यहाँ से भी पैटर्न लगा सकते हैं और लाइट कर सकते हैं पहले से ही। तो आप लाइट करके देख लीजिए, जो पैटर्न आपको अच्छा लग रहा हो वो लगा लीजिए। ये किसी की फ़ोटो आ गई है जो हमने बनाया हुआ पैटर्न है। देखिए बहुत सारे पैटर्न यहाँ दिए हुए हैं, जो आप लगाना चाहें वो आप लगा सकते हैं। अभी दो मिनट पहले हमने अंदर से भी इस पैटर्न को लगाना सीखा था। अब यहाँ पे एक ऑप्शन जानने का है बहुत इंपॉर्टेंट, वो ये है चेंज लेयर कंटेंट। वैसे ये आते नहीं है खुल के, अभी खुल के आ रहे हैं। मैंने क्या किया है, सॉलिड कलर लगाया हुआ है। अगर मैं ग्रेडियंट पर क्लिक कर दूंगा तो ग्रेडियंट आ जाएगा। जो कलर हम लगा के रखते हैं वो यहाँ पर हमें दिखाई देता है। लेयर कंटेंट ऑप्शन में हमें वो ऑप्शन दिखाई देता है जो हमने रिसेंटली लगाया होता है।
वैसे दो ऑप्शन खुल के नहीं आते हैं, लेकिन अब ये खुल के आ रहे हैं क्योंकि यहाँ पर जब हमने कलर दिए थे, पैटर्न दिए थे, तो उनमें से किसी भी कलर पैटर्न को या एडजस्टमेंट ऑफ लेयर को हम चेंज कर सकते हैं। चलिए एडजस्टमेंट ऑफ लेयर जो है कलर पे वो हम आपको कल बताएंगे, या मैं आपको आज एक चीज़ बता देता हूँ इसके अंदर कि जब भी हम इससे, ये हमने इमेज में बताया था आपको कलर चेंज करने के लिए, लेकिन इमेज में क्या होता था, जब हम लेवल चेंज करते थे या हम यहाँ से चेंज करते थे कलर, तो वो सब पर आता था। देखेंगे ज़रा, कलर जो होता था ना वो सब पर चेंज होता था, सब पर चेंज नहीं होता था, सॉरी, वो सिर्फ उस लेयर पर होता था जो लेयर हमने सेलेक्ट कर रखी होती थी। लेकिन यहाँ से जब हम चेंजेस करेंगे ना तो सारी लेयरों पर हो रहा है। देखिए जितनी भी हमने लेयर ली थी सब लेयरों पर कलर एक समान हो रहा है चेंज। इसी चीज़ को अगर मैं इमेज से करके देखूं तो, तो देखिए सिर्फ उस एक लेयर पर ही हो रहा है ये चेंजेस। जो भी हम चेंजेस कर रहे हैं सिर्फ वो एक लेयर के ऊपर हो रहे हैं चेंजेस। और जबकि अगर मैं इसे यहाँ से ना लेके लेयर से लूँ ऑप्शन को, तो सारी लेयरों पर ये एक साथ होता है। कोई से भी कलर को आप ले लीजिए, अब ये सारी लेयरों पर एक साथ हो रहा है। तो ये इसका बेनिफिट है, ये इसका चेंजेस है। इमेज एडजस्टमेंट अगर करते हैं तो सिर्फ उसी लेयर पर होता है जो लेयर सेलेक्ट होती है। अगर हम लेयर से कलर्स को बदलते हैं तो वो सारी लेयरों पर बदलते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। Nice meeting you guys.